प्रधान मंत्री आवास योजना का विकलान व्यक्ति सहित कई लोग अभी भी वंचे प्रधान ने दिखाया अपात्र। मुन्नू आज भी प्रधान मंत्री आवास वसोचाले की मांग कर रहा है। प्रधान के पास चार बार फॉर्म आवेदन करने के बाप भी आज तक आवास वसोचाले नहीं दिया गया। देखने में समझ में आता है कि कैसे प्रधान मंत्रिकी महत्वकांशी योजनाओं का अधिकारी और प्रधान पली तलगा रहे हैं। अब प्रधान मंत्री आवास का लाब लेने के लिए गरीब बन गए हैं। अब प्रधान के लिए गरीब लेखने हैं। और प्रधान के आगा है तो वह कह रहा है कि हम क्या करें और यह क्या करें। यह घर आप ही का यह जो पीछे देख रहा है। कितने दिनों से आपको यह समस्या आवास की। यह हमें तो 30 साल हो गए कम से कम यह समस्या है। यह घर आपका कब गिरा था। यह घर तो किर गया है। प्रधान जी ने आवास के लिए नहीं बोला। फिर आप रहते हैं अभी। किस गाउं की निमासी हैं। विकास खंन से कंत्रगादा था। क् nutrsoverट। हैं आगर देखिया होtil समस्य और कलॉनीसी लेकर सोचाले से लेकर करना के जागती है चौकर नहीं से कमिशन से कमिशन दे तो सबया है 5 सारे टक लए रहे हैं आपके बहुत सारी है कि हम समस्य आола क्रफ़ा ड़ी पहले तो हमारा समचाले नहीं आज से बना दूसरा है कलोनी के लिए हम दस बार अपलाई के रहे हैं दो तीन बार तो प्रधान जी के आप स्वैम गए हैं तो नहीं बढ़ोंगे ते मूलते नहीं आप इस लाइक नहीं हो आपके खेद कितने हैं आपके चार पीजा है आपके परवार में कितने बच्चे हैं सभी लोग सौच के लिए बार जाते हैं मजबूरी है खेतों में चले सुबह तो चभी निकल जाते हैं वहां भी समस्या होते होगी अब किसको समस्य दिखाये जाए झाए वहां तो बोली सकता है इसके लिए आपने कि राम परदान से हो तो नहीं बोला सच्ची उसे बहुत पहले मैंने बोला तो परदान जी बोले नहीं आप सुप अधिस लाइक नहीं जो तो मैं आतो है जो उनको देगा 12000 में 4000 में तो आ अच्छा आप करते क्या है तो मजदूरी है अपना खेटी किसानी मिलागे तेम्दूरी के साथ लगा लेते हैं तो मजदूरी के लिए तो बार चले जाते हैं